हिंद दोस्तों, आज हम लोग खोरठा कविता संग्रह आँखीक गीत का पहला video देखेंगे और इस video में आपको चार कविताएं का अनुवाद लाइन टू लाइन मिलेगा। और ये इनकी रचयिता है श्रीनिवास पानुरी। परिचय देख लेते हैं। नाम है श्रीनिवास पानुरी, माता का नाम दुखनी देवी, पिता का नाम शालिग्राम यादव। जन्म 25 दिसंबर 1920 को, मृत्यु 7 अक्टूबर 1986 को। स्थान बरवाअड्डा, धनबाद। प्रकाशन वर्ष 2011। उपलब्धियां: बालकिरण काव्य है, दिव्य ज्योति काव्य है, मेघदूत अनुवाद है, रामकथामृत काव्य है, मालाक फूल संयुक्त कविता संग्रह है इनका, चाबी काठी नाटक है और उद्भासल कर्ण नाटक है। अब हम देखेंगे किसने श्रीनिवास पानुरी को कौन कौन सी उपाधि दी है। तो लेफ्ट साइड में आप देख रहे हैं उपाधि और राइट साइड में आप देख रहे हैं देने वाले। खोरठा भीष्म पितामह इसे किसने कहा है? तो इसे कहा है विश्वनाथ दसौंधी राज। दसौंधी होता है या दसौंधी राइटिंग हुआ, कोई बात नहीं, आप मैनेज करें। विश्वनाथ दसौंधी राज, ठीक है। खोरठाक वाल्मीकि किसने कहा है? पंडित रामदयाल पांडे ने। खोरठाक टैगोर किसने कहा है? डॉक्टर चतुर्भुज साहू ने। खोरठाक नागार्जुन किसने कहा है? विकल शास्त्री ने। तो देख लीजिए, इन्हें इतनी उपाधि मिली है, इसका मतलब कितने ये फेमस कवि होंगे, आप समझ सकते हैं इस बात से। अब हम देखेंगे पहला, आज हमर गीतक देश है। इसके द्वारा अपने गीत के माध्यम से पानुरी जी ये साबित करना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं कि आज इनके साथ, यानी गीतक देश है, यानी आज इनके साथ कुछ अच्छा हुआ है। या अब हम ये भी समझ सकते हैं इसके द्वारा कि इनके जो कविताएं हैं, जो रचनाएं हैं, पहले लोग उतना नहीं देखते थे, इन्हें बहुत दिक्कत होती थी। जब इन्होंने प्रसिद्धि पाई तो ये वाला लिखा, और जब आप इसे पढ़ेंगे हमारे साथ तो आपको डिटेल पता चलेंगे। चलिए इसको डिटेल में देखते हैं, तब ज़्यादा क्लियर होता है और आप समझ पाएंगे अच्छे से। पहला नाम क्या है जो इसका काव्य है, जो आप ये पढ़ने वाले हैं अभी हमारे साथ, इसका नाम है आज हमर गीतक देश।
आज हमर गीते के देशे फूटल सुधे फूल, डारी हारी पाते पाते लटकल अली कुल। देखिए कविताएं हैं, और मैंने पिछले video में कहा है कि कविताएं को आप लाइन टू लाइन अनुवाद करते जाइएगा तो आपको कुछ खोपड़ी में आएगा नहीं, कुछ समझ में आने वाला नहीं। इनका शब्दांश देखा जाता है, इसका भावार्थ देखा जाता है। अभी आपको मैं इस बात से समझाता हूँ। आज हमर गीते के देश हैं, यानी इन्होंने जो गीत लिखी हैं, इन्होंने जो काव्य लिखे हैं, इनके देश में फूटल सुधे फूल, सिर्फ फूल ही फूल है। हारी डार, डारी हारी पाते पाते, डाल में सब जगह पत्तों में लटकल अली कुल और भौरे लटके हुए, कुल मीन्स गुच, ग्रुप में भौरे बहुत ज़्यादा मात्रा में लटके हुए। इसका मतलब ये हुआ कि एक समय इनका था, यहाँ तो ये कहना चाह रहा है कि, कि फूल खिला है तो भौरे सारे मंडरा रहे हैं, लेकिन ये नहीं कहना चाह रहे वो, वो इनका भावार्थ ये है कि अब इनके अच्छे हैं, इनके दर्शक अच्छे हैं, इनको सुनने वाले अच्छे हैं, इनको पढ़ने वाले अच्छे हैं, इनके फॉलोवर्स अच्छे हैं, यानी कि बहुत सारे लोग इनको सपोर्ट कर रहे हैं, इनको पसंद कर रहे हैं, इनकी कविताओं को, इनकी गीतों को। लेकिन एक समय ऐसा नहीं था, वो भी इन्होंने बताया है बाद में। फिर से समझिए आप, कविताएं, दोहे जो भी होते हैं या श्लोक जो भी होते हैं, जो भी काव्य होते हैं, आप उन्हें हूबहू नहीं समझ सकते हैं। कवि लिखते कुछ और हैं और कहना कुछ और चाहते हैं। तो अब इनके गीते के देश में, यानी ये जो गीत लिखा है, ये जो काव्य लिखा है, इसके देश में सिर्फ फूल ही फूल है। कितने सारे फूल हैं जिसमें भौरे मंडरा रहे हैं। तो आप समझिए, कहना ये चाह रहे हैं इनके साथ अच्छा हुआ है, इनकी कविताओं को लोग पसंद करते हैं, इनके काव्यों को पसंद करते हैं, इसलिए तो ये हाल है ना। सघन मंजरल आमेक गाछ करे छाहुर दान। मंजर, मंजर मीन्स आम के फूल, सघन मीन्स घना। जब आम के गाछ में घना मंजर आता है, सब जगह छाया करता है। कोकिल कुहू कुहू डाके ऋतुराज के आह्वान। अब ये कहना चाहते हैं कि कोयल कुहू कुहू करता है और ऋतुराज वसंत का आह्वान करता है, बुलाते हैं। अब मान के चलिए पतझड़ था, इनकी कविताओं को, इनके काव्यों को लोग उतना नहीं जानते थे। इन्हें दुख होता था कि भाई मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, अच्छी अच्छी लिख रहा हूँ, और इसे लोग पसंद नहीं कर रहे हैं, लोगों तक पहुंच नहीं रही है। तो थोड़ा सा एक कवि को दुख होता है कि मैंने इतनी मेहनत की, मुझे सफलता नहीं मिली। लेकिन जब सब लोगों तक पहुंच रहा है, जैसे ऋतुराज का आह्वान, ऋतु यहाँ ऋतुराज का आह्वान कहने का ये चाहते हैं कि बसंत आने वाला है, यानी अच्छे समय आने वाले हैं। तो ऐसे में कोयल कुहू कुहू करके बुला रही है, यानी सब लोग अब इसको एक दूसरे से शेयर करते हैं, अब एक दूसरे को कहते हैं देखिए पानुरी जी ने कितनी अच्छी कविता लिखी, जरा एक बार पढ़िए बहुत मज़ा आएगा। ऐसा कह के वो एक दूसरे को बताते हैं। तो जिस प्रकार ऋतुराज ये बताता है कि अब बसंत आने वाला कुहू कुहू करके, ये पारे अशोक गाछ ऊ पारे बकुल। देखिए अशोक गाछ, अशोक गाछ एक अच्छाई का प्रतीक है, इनके साथ अच्छा हुआ। अब ई पारे मतलब एक तरफ तो अशोक का गाछ है यानी अच्छा, यानी अब अच्छा हो रहा है। ऊ पारे बकुल, बकुल मीन्स बगुला। अब देखिए बगुला बुराई का प्रतीक है, बुराई का नहीं कहे तो बुरा वक्त का प्रतीक है, यानी अब वो उस पार ही रह गया। कवि के अनुसार बगुला यानी बुरा वक्त अब गया, अब जो अच्छा वाला है अशोक गाछ वो हमारे साइड में है। लेके फूल के गंध हवा, लेके फूल के गंध हवा, छूटे दूर देसे, प्राण प्रिया बैसल जहाँ शुष्क मलान वैसे। देखिए ये कहना चाह रहे हैं कि लेके फूल की गंध हवा, जैसे हवा जो होती है अच्छी सुगंध को लेकर के छूटे दूर देसे, दूर दूर तक इनकी इनकी प्रसिद्धि दूर दूर तक फैल रही है। जिस प्रकार हवा सुगंध को फैला देती है उस प्रकार इनकी कीर्ति जो है दूर दूर तक फैल रही है। प्राण प्रिया बैसल जहाँ, और कहता है प्राण प्रिया, प्राण प्रिया जिसको बोलते हैं प्रेमिका को कहते हैं, बैसल जहाँ शुष्क मलान वैसे, शुष्क मलान वैसे मतलब सूखे ऐसे जगहों पर वो बैठी है उदास, और उसको इसकी गंध पहुंच जाए कि फूल की महक, तो इसका मतलब ये होता है कि सामने कुछ अच्छा है तभी तो हमारे पास आ रहा है। जैसे वास्को डी गामा जब खोज पर निकले थे, कालीकट पहुँचे थे, जब वो खोज पर निकले थे तो वो इतने थक हार चुके थे कि उसके नाविक उसे उठा करके समंदर में फेंकने वाले थे। तभी कुछ फूल बहता हुआ उसके नाव के पास आता है, वो पूरा खुश हो जाता है कि यदि फूल आया है तो ज़रूर इसका पौधा होगा और पौधा इसके करीब में होगा, यानी मिट्टी है हमारे आसपास, वो इस बात से अंदाज़ा लगा गए तभी तो वहाँ पौधा होगा और वहाँ से फूल आया है। तो उसी तरह प्राण प्रिया जब शुष्क मैदान में बैठी हुई थी, अकेले जगह पर, सुनसान जगह पर बैठी हुई थी, उसको दुख होता है और उसको सुगंध आती है तो कितनी खुशी मिलती है। उसी प्रकार की खुशी यहाँ पर पानुरी जी को मिल रही है। आँखी मधुर दर्शन प्यास लोरे डूबल कूल। देखिए आँख में मधुर दर्शन, आँख जो होता है वो अच्छे अच्छे चीज़ों को देखना पसंद करता है और ऐसे देखने के प्यास में, अपने प्रेमी के आस में, कहने का अर्थ ये है कि लेखक भी तो चाहते हैं ना कि भाई हमें अच्छा अच्छा लोग पसंद करें, तारीफ़ करें। लोगों को और चाहिए क्या? लोगों को तो यही था, यदि वो कीर्तिकार हैं, कुछ लिखते हैं, कोई लेखक है, तो उनको तो लगे कि लोग मुझे अच्छा कहें, मुझे सम्मान की दृष्टि से देखें। जिस प्रकार एक प्रेमिका बहुत दिन के बाद अपने प्रेमी से मिलती है, कितना खुशी होता है, उस प्रकार। आज हमर गीत के देश में फूटल सुधे फूल, और ये यहीं पर ख़त्म होता है। तो आपको मैं कह दूं कि देखिए, मैं JEEVAN SIR कोई खोरठा का प्रोफेसर नहीं हूँ, लेकिन मैं इतनी अच्छी तरीके से आपको समझा सकता हूँ कि आपको अच्छे नंबर आ जाएं। अगर आप ये सोचते हैं कि मैं आपको खोरठा का एक्सपर्ट बना दूंगा तो ये आपकी भूल है। ना मैं खोरठा का खुद एक्सपर्ट हूँ, ना मैं आपको खोरठा का एक्सपर्ट बना सकता हूँ। बस मैं आपको इतना सहायता कर दूंगा कि आप एग्जाम में अच्छे नंबर ले पाएँ। तो इस बात को ज़रा सा ये कर लें कि JEEVAN SIR कोई महान व्यक्ति नहीं है, ये आप लोगों की तरह से एक मामूली सा इंसान है जो आपकी पढ़ाई को अपनी भाषा में समझते हुए आपको समझाने का प्रयास करता है। और मैं ये जो आपको पढ़ा रहा हूँ, ये उन पानुरी जी की रचना है और पानुरी जी ने किस सेंस में लिखा है, मैं उसे आकलन कर उसी सेंस में बताने का प्रयासरत हूँ। आप ये ना समझें कि मैं ही एक इंसान हूँ जो आपको खोरठा पढ़ा। इसी श्लोक को, सॉरी श्लोक बोलता हूँ, इसी रचना को कई टीचर ने अलग अलग तरीके से पढ़ाया। मुझे जो सबसे बेस्ट लगा मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। अगर आप अच्छा लगे, आप संतुष्ट हों, एक कमेंट जरूर कीजिएगा। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, मुझे थोड़ा सा दुख होता है। पानुरी जी को भी दुख हुआ कि नहीं जब उन्हें कोई नहीं किया। अगर आपको अच्छा लगे भाई तो आप अच्छा लिखें, अगर बुरा लगे तो आप स्वतंत्र हैं, आप कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन कुछ अपशब्द ना लिखें। एक लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मैं आपके लिए दिन रात मेहनतरत हूँ, इतना तो मैं आपसे चाहूँगा ही। आगे देखते हैं दूसरा, करिया काजरे घर से।
करिया काजरे घर से साबित बहराइल के। करिया मीन्स काला और काजरे मीन्स काजल, तो काला काजल घर से कौन साबित बाहर, बाहर आ सकता है? यानी आपने गलत जगह में गया, आपने काजल वाले घर में गया और आपके बदन पे कालिक ना लगे, ये हो नहीं सकता है। कहाँ उस साबुन जे धोवे ई दाग के, कहाँ ऐसा साबुन बना है जो काजल के दाग को धो सकता है? कवि ये कहना चाहते हैं पानुरी जी कि यदि आपने गलत रास्ते पे गया, आपने गलत कर्म किया, तो आपको उसके छींटे पड़ेंगे ही पड़ेंगे और किसी साबुन में ये क्षमता नहीं है कि वो आपको दाग को धो सके। मायाविनी मायाक देश, हवाएं फूटल फूल। माया के बिना, माया मीन्स मोह माया के बिना, इस माया के देश में हवाएं फूटल फूल। देखिए हवा में ही फूल फूटते हैं, सब मोह माया है। कवि ये कहना चाह रहे हैं, समाज को दर्शाना चाहते हैं कि समाज में मोह माया ज़्यादा व्याप्त है और ऐसे में आप मोह माया में ना फंसे। यहाँ तो हवाओं में ही माया के फूल हैं और आप इस मोह माया में ना फंसे, ऐसा हो नहीं सकता है। यानी पूरा संसार ही मोह माया में चल रहा है। टाने विश्वामित्र एक प्राण, मेनका कानिक दूल। विश्वामित्र एक ऋषि थे, वो जो तपस्या कर रहे थे तो मेनका नामक उर्वशी, मेनका रंभा, तो मेनका नामक नृत्यांगना जिसको परी कह सकते हैं, और उनके जो इंद्र के सभाओं में नाचती थी, तो ये सब नृत्यांगना जो थी उनके सामने जा कर के नाची थी और उसके भ्रम, ये उनकी तपस्या को भंग किया था। किसकी तपस्या को? विश्वामित्र की तपस्या को भंग किया था। तो उनकी रूप सुंदरता ने उसे भी मोह लिया। तो हम और आप क्या हैं जो माया के वश में नहीं आ सकते हैं? बनत दधीची परहित ऐसन दानी के। दधीची, दधीची ऋषि ने पर के लिए, दूसरे के लिए ऐसा दान दिया। कैसा दान दिया भाई? तो दधीची ऋषि के पास एक गाय थी। जब इंद्र ने उससे मांगा कि मुझे वज्र चाहिए, तो उन्होंने अपनी गाय का रीढ़ का हड्डी दे दिया और पंजर का हड्डी दे दिया वज्र के रूप में।
इंद्र को। तो देखिए, बनत दधीची पर हिते, दधीची बन गया दूसरे के हित के लिए। ऐसा दानी कौन है? आज वैसा दानी नहीं है जो दूसरों के लिए अपनी सबसे कीमती गाय को दे दिया। आज वैसा दानी नहीं है, आज सभी मोह माया में है। अखनु पूर्वे सूरज उगे, पश्चिमे नूतन चांद। आज भी पूरब में सूरज उगता है और पश्चिम में नूतन चांद। इसका मतलब पहले से ही मोहमाया से लोग फंसे हुए थे और आज भी मोहमाया में व्याप्त हैं। ये कभी खत्म नहीं हो सकता है। बांटे नूतन जीवन भले, शोभे फूले बांध। देखिए, और जब सूरज की रोशनी पड़ी तो नया जन्म हुआ, रास्ते में एक नया जन्म हुआ, शोभे फूले बांध। और नया जन्म होने के कारण शोभा में फूल को बांध लिया गया। जब नया जन्म हुआ तो शोभा में क्या किया, फूल बांध लिया, यानी गजरा लगा लिया। किसने लगा लिया भाई? शोभे फूले बांध, तो महिलाओं ने लगा लिया। एखनु सांझे सुहागिनी करे सुहावत स्वागत तिमिर राज की। और सुहागिनी लोग आज भी तिमिर राज में अंधेरी रात में एखनु सांझे सुहागे, सुहागिन लोग अभी भी करे स्वागत तिमिर राज की, अंधेरी रात का इंतजार करते हैं। यानी ये भी मोहमाया में है, प्यार में है पड़े हुए, तो ये भी मोहमाया में, यानी इस संसार में सब मोहमाया में है। और ये छंद भी खत्म हुआ। अब तीसरा देखते हैं हम, रखिया भाई मुहेक पानी, रखना भाई लाज। इसका यही कहना है, रखिया भाई मुहेक पानी, ये भाइयों लाज बचा के रखना। किस लिए लाज बचा के रखना? खोरठा के सेंस में इन्होंने कहा है। चलिए देखते हैं। रखिया भाई मुहेक पानी, सामने बिहड़ वन पथ। देखिए यहाँ पर खोरठा के सेंस में कहा गया है कि खोरठा वासियों के लिए, झारखंड वासियों के लिए आज इज्जत बचाना बड़ा ही कठिन हो गया है। रास्ते में जंगल है, वन है, यानी कठिनाई भरा रास्ता है। आप देख लीजिए ऐसी ऐसी घटनाएं घटी कि नहीं भी, खोरठा के साथ भेदभाव हुआ कि नहीं हुआ? खोरठा वासियों को कितना पढ़ना पड़ रहा है, सिलेबस को बढ़ा दिया गया। तो क्या कहा, रखिया भाई मुँह पानी, भैया लाज बचाना। अब खोरठा वासियों के लिए इज्जत का सवाल है कि कम समय में ज़्यादा मेहनत करके हमें जवाब देना है कि हम कर सकते हैं, कि आप कितना भी कर लीजिए, रास्ते में कितना भी बाधा कर लीजिए, हम राह निकाल लेंगे। और झारखंड वासियों के यही सामने बात है कि झारखंड वासियों को दिकुओं ने, जो बाहरी लोगों ने हजारों वर्ष से लूटा है, खसोटा है, उनके रास्ते में रोड का बाधा बना है, बाधक बना है। आज भी हमें झारखंड वासियों को आगे बढ़ने का मौका नहीं मिल रहा है। सामने बीहड़ बनपत आज भी हमारे, अब आप देख लीजिए झारखंड में कि झारखंड वासियों को न नौकरी मिलती है, न कुछ मिलता है। इतना दिन पे JTET नहीं होता है। यहाँ की भाषा लोग भूलते जा रहे हैं, यहाँ की भाषाओं को सम्मान नहीं मिल रहा है, यहाँ के लोगों को सम्मान नहीं मिलेगा, बाहरी आकर के बस गए हैं, तो कितना बाधा है। डेगे डेगे सूल, पग पग पर, कदम कदम पर कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। रास्ता हम टेके खोजे, रास्ता हमर टेके खोजते हैं, यानी जब हम आगे बढ़ना चाहते हैं, जब हम झारखंडी आगे बढ़ना चाहते हैं, तो हमारे रास्ते को कोई रोकना चाहता है। तो पानुरी जी ने यहाँ खोरठा और झारखंड वासियों को लेकर के यह लिखा है। कुकुर सियार बादल, और हमारा कुकुर सियार और बादुल, हमारे रास्ते को कौन रोकना चाहता है? कुत्ते, सियार और बादुल में चमगादड़। इसके आड़ पर उन्होंने दिकुओं पर यह बात कही है। पूजा थारी छीने खातिर लुझा लुची टना टनी, पूजा का हम थाली लेकर के आए हैं, तो उसको छीनने खोजता है, यानी हमारे कर्मों में, हमारे संस्कारों में भी बाधा पहुंचाता है, हमारे जो रीति रिवाज है उस पर भी बाधा पहुंचाता है, लूटना चाहता है, छीनना चाहता है, टनाटनी करता है। कहाँ कठिन त्यागे बिना, और बिना कठिन त्याग के बिना हमें तो त्याग करना होगा। हमें अपनी आरजू बचानी, आबरू बचानी है, अपनी संस्कृति को बचानी है, तो हमें त्याग करना होगा। अटल ध्रुव एक आसन, और बिना कठिन परिश्रम के, बिना त्याग के आज ध्रुव के तरह आसन कहाँ मिला? ध्रुव कहाँ है? उत्तरी ध्रुव में बसा हुआ है। ध्रुव तारा की बात करिए तो कितना मेहनत करना पड़ा था उस आसन को पाने के लिए, आपने जाना था हिरण्यकशिपु वाला घटना। पावे कहिया धूर्त सियार मृग राजक आसन, एक धूर्त सियार था। तो धूर्त सियार का मतलब है कि रंग बदल के नीले रंग में गिर गया था और अपने आप को वो ज्ञानी समझ रहा था और अपने आप को ये साबित कर रहा था कि हम जंगल का राजा हैं। लेकिन जब सियार भौंकने लगा तो वो भी हुआ हुआ करने लगा और बारिश हुआ तो उसका रंग धुल गया, तो सबका भेद खुल गया। तो यही कह रहा है कि धूर्त लोग हैं और ये धूर्त लोग मृगराज, मृगराज का आसन, मृगराज में होता है शेर।
ये धूर्त लोग को मृगराज का आसन कहाँ से मिलेगा? ये धूर्त हैं, बाहरी लोग जो हैं धूर्त हैं, उनको मृगराज का आसन नहीं मिलेगा। एड़री बने बिलार राजा, इंद्र सभाए कानी, रखिया भाई मुहेक पानी। एड़री बने मीन्स अपने इलाके में तो कुत्ता भी शेर होता है, वही वाला बात। एड़री एक पेड़ का नाम होता है और एड़री के बनर में बिलार राजा, इंद्र सभाए कानी, इंद्र की सभा में सभी सुंदर सुंदर थे और उसमें एगो कानी पहुंच जाए, कानी मीन्स एक आंख वाली, तो क्या उसको इज्जत मिलेगा? एड़री वन में बिलाई क्या राजा बन सकता है? यानी बाहरी लोग हमारे ऊपर शासन नहीं कर सकते हैं और इसे बचाने के लिए हमें कठिन त्याग करना होगा। और इसीलिए भाइयों अपनी संस्कृति, अपनी माटी की लाज हमें रखनी होगी। ये भी यहाँ समाप्त होता है। अगला देखते हैं, खोरठा हाय खोरठा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर सिर्फ खोरठा के बारे में कहा है। चलिए, खोरठा हाय खोरठा रहले रटले रहली गान, यानी खोरठा हाय खोरठा, खोरठा के बारे में बोला, हाय रे खोरठा अब क्या हाल हो गया। लोग संघर्ष कर रहे हैं फिर भी खोरठा का वैल्यू नहीं दे रहा है। झारखंड के सदानों की भाषा है ये, सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा है और इसको वैल्यू नहीं दिया जा रहा। हाय रे खोरठा, आप देख रहे हैं कितना संघर्ष हो रहा है खोरठा को लेकर के। रटले रहली गान, जिसका हम लोग गुणगान करते थे, ई बाटे कहाँ किंतु, लेकिन आज कहाँ है? आज खोरठा को लोग पूछना नहीं चाहते, खोरठा कोई वैल्यू नहीं दे रहे हैं। खोरठा भाषिक ध्यान, माये के ऊपर ममता ना आए, श्रद्धा भक्ति प्यार। देखिए खोरठा भाषिक ध्यान, अभी ये बाटे कहाँ किंतु खोरठा भाषिक ध्यान, लेकिन आज खोरठा भाषा पर कोई ध्यान कहाँ दे रहे हैं, कोई आवाज़ नहीं उठा रहे हैं। तो खोरठा पर कोई नहीं, न सरकार ध्यान दे रही है, न कोई ध्यान दे रही है, न यहाँ के लोग खोरठा खोरठा बोलने में शर्म महसूस करते हैं, तभी तो ये खोरठा का हाल हो रहा है। माए की उम्र ममता ना है, और ये तो हमारी मातृभूमि माता की भाषा है, झारखंड की भाषा है, और इस पर ही ध्यान नहीं, ममता नहीं, श्रद्धा भक्ति भी नहीं, प्यार भी नहीं, अपनी भाषा को लेकर नहीं, अंग्रेजी बोलने पर लगे हैं हम। अरे बोलिए, आपको बोलने से मना कौन किया है? अरे आप देखेंगे तो पता चलेगा गांवों में लोग हिंदी अपनी खोरठा बोलना छोड़ दिए हैं और अंग्रेजी बोलने लगे हैं। यानी अपनी माता के साथ ऐसा व्यवहार, भक्ति नहीं, प्यार नहीं। उ तो उ तो ई धरती एगो रंगे डूबल सियार। इसका मतलब ये हो गया ना कि चेहरा कुछ और अब कर कुछ और रहे हैं। हम झारखंडी हैं, हमें झारखंड बोलने पर गर्व होना चाहिए, और हम उस रंग में डूबे हुए सियार की तरह कर रहे हैं कि रंग में डूबा हुआ सियार है, अपने आप को शेर समझ रहा है।
यानी आप तो भेदभाव कर रहे हैं, गुण कुछ और कर्म कुछ और। देही ओढ़ल बाघे चाम दीन दुर्बल प्राण। देही ओढ़ल बाघे चाम, बाघ की चमड़ी ओढ़ लेने से, आपने देखा है गधा बाघ की चमड़ी ओढ़ लेने से क्या होता है? शेर बन जाएगा, बाघ बन जाएगा क्या? दीन दुर्बल प्राण, अरे हम वही रहेंगे, हमें तो सताया जा रहा है, हम दीन हैं, हम दुखी हैं, हम दुर्बल हैं, हमारे प्राण को भी लिया जा रहा है। तो ऐसे में हमें अपनी भाषा को लेकर आवाज़ उठानी चाहिए, हमारे अपनी भाषा पर दबदबा बना के रखना, हमें बोलना चाहिए, खोरठा को छोड़ नहीं देना चाहिए। धोबी कुकुर कुकुर घरे के ना घाटे, अगर हम कहीं जा कर के, हम धोबी कुत्ता हैं, इनके अनुसार हम धोबी के कुत्ता हैं, ये कहना चाह रहे हैं। हमारा ना घर का है ना घाट का है, ना हम अपनी भाषा को बचा पा रहे हैं ना दूसरी भाषा सीख पा रहे हैं बढ़िया से। अपनी भाषा को छोड़ के अमृत छोड़े लालसा जूठा चटे, अपनी भाषा का अमृत छोड़ करके दूसरी भाषा का हमें इच्छा है कि जूठा उसका चाट लें, अंग्रेजों का चाट लें भाषा। कहाँ ओकर आन, कहाँ कहाँ ओकर आन सम्मान, और ऐसे लोगों का कहाँ आन सम्मान मिलता है। अपने समाज से तो गया ही वो, दूसरे समाज से भी गया। विश्व समाय स्थान, और ऐसे लोगों को कहीं पर स्थान भी नहीं मिलता है। यानी वही बात हो गया भाई, धोबी का कुत्ता न घर का न घाट का। तो ऐसा माहौल ना होने दे, अपनी संस्कृति अपनी भाषा को बचाएं। अब हम देखेंगे एक और कीर्ति जिसका नाम है नाच बांदर नाच रे, और इसके द्वारा कवि झारखंड वासियों की ओर से आवाज उठाते हैं और उनकी दशा का बखान करते हैं, जो मैं आपको बताने वाला हूं। नाच बांदर नाच रे मोर चाहे बाँच रे। यहां पर यह कहना चाह रहे हैं, जो बाहरी लोग हैं, झारखंड के बाहरी लोग हैं, जो सदियों से लूटते आ रहे हैं, उनका पक्ष लेते हुए, यानी उनकी ओर से ये कविता कही गई है। और वो बताना चाह रहे हैं कि जो बाहरी लोग हैं, जो हमें लूट रहे हैं, खसोट रहे हैं, हमारा अस्तित्व मिटाने पर लगे हुए, हमारे साथ क्या चाहते हैं, वो वो हमारे साथ क्या करना चाहते हैं। अब ध्यान से सुनेंगे। नाच बांदर नाच रे मोर चाहे बाँच रे, वो हमें बंदर की तरह नचवा रहे हैं। वो हमें कहते हैं कि नाचो बांदर नाचो, हम मदारी हैं, हम जैसा चाहेंगे तुमको नचवा सकते हैं। मोर चाहे बाँच रे, तुम मरो या बचो, हमको उससे कोई मतलब नहीं, लेकिन नाचो।
तोर खातिर सुसनी साग, हमर खातिर माछ रे। वो क्या बोल रहे हैं? मदारी, मदारी यानी बाहरी लोग, हम झारखंड वासियों को क्या कह रहे हैं? तुम्हारे लिए सुसनी साग। सुसनी साग एक सिंपल सा साग होता है जो गांव घर में आसानी से मिल जाता है, गोल गोल पत्तियां होती है और वो पायल की तरह बच्चे पहन-, पहनते हैं पैर में। तो कहता है तुम्हारे लिए तो साग है, यानी तुम्हारी दशा इतनी दर्दनीय है, इतनी दुखद है कि तुम्हें साग खाना पड़ेगा, वो भी जंगली साग। इसका मतलब ये है कि तुम्हारी औकात, झारखंड वासियों की औकात बा-, बाहरी के सामने कुछ नहीं है। वो हमें बंदर की तरह नचा रहे हैं। हमें सोचना बात, इस बात पर सोचना पड़ेगा। तुम्हारे लिए सुसनी साग है और हमारे लिए तो मछली है। नाच बांदर नाच रे, मोर चाहे बाँच रे। नाच बांदर नाच रे, मरो चाहे बचो रे। हमर खातिर सोना चांदी, तोर खातिर कांच रे। हमारे लिए सोना चांदी, भले ही तुम्हारी संपत्ति पर उबा है, झारखंड की संपत्ति से लूट लूट करके सोना चांदी हम ले जाएंगे और तुम ले लो कांच। यानी तुम्हारे कोई औकात नहीं, तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं, तुम्हारी स्थिति बहुत खराब है, तुम सोना चांदी तुम्हारे लिए नहीं है, सब हम ले जाएंगे। नाच बांदर नाच रे, मोर चाहे बाँच रे। नाचो बंदर नाचो रे, मरो चाहे बचो रे। हमार खातिर दालान घर, तोर खातिर गाछ रे। हमारे लिए पक्के महल, पक्के घर और तुम्हारे लिए झुग्गी झोपड़ी और गाछ का डेरा। वो हमारे ऊपर व्यंग किया है पैसे वालों ने और बाहरी लोगों ने, जो यहाँ पर लूट खसोट वर्षों से मचा करके रखी। ये दस बीस वर्ष की बात नहीं है, ये वर्षों की बात है। इसे लूटा गया झारखंड को, क्या करके रख दिया गया, बंदर की तरह नचवाया है यहाँ के लोगों को। यानी वो कहते हैं हमारे लिए पक्का महल है, तुम्हारे लिए क्या है, जाओ जंगल में रहो, गाछ में रहो, तुम जंगली हो। नाच बांदर नाच रे, मोर चाहे बाँच रे। नाचो बंदर नाचो रे, मरो या बचो। बड़ा ही मार्मिक तरीके से समझाया है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर आया तो कृपया ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें। आपके लिए मैं दिन रात प्रयासरत हूँ, जल्दी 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 कंप्लीट करता हूँ ताकि आप अच्छे नंबर स्कोर कर सकें। आपके लिए कितना अच्छा एडिटिंग करके लाया, मैं भी कुछ हकदार हूँ। मैं आपसे पैसे तो नहीं मांग रहा, मैं आपसे सपोर्ट मांग रहा हूँ, मैं आपसे थोड़ा प्रेज मांग रहा हूँ, प्रशंसा मांग रहा हूँ कि अगर आपको अच्छे लगे तो कमेंट करें, लाइक करें और बताएं कि कैसा लगता है आपको। आप लोग देखते हैं, कमेंट नहीं करते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। और इस video में बस इतना ही। गुड नाइट, जाइए खाइए पीजिए और सो जाइए। धन्यवाद।